फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे RELIANCE INDUSTRIES की। RELIANCE INDUSTRIES का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है, रिजल्ट अच्छा है और क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री का रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन है। ओवरऑल पूरे ईयर के हिसाब से देखेंगे तो रिवेन्यू में कमी है, लेकिन उसके बीच में कोविड नाइन्टीन का बहुत बड़ा इफेक्ट है, इसलिए उसको हम ज़्यादा तवज्जो नहीं देंगे इस बार। लेकिन हम क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री के रिजल्ट को कंपेयर करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि RELIANCE INDUSTRIES ने कितना अचीवमेंट किया अलग अलग सेक्टर के अंदर। और साथ में कल RELIANCE INDUSTRIES के शेयर में बड़ी गिरावट हुई और उसके पीछे वजह बनी बाजार की बड़ी गिरावट। कल कम से कम साढ़े सात सौ पॉइंट की गिरावट हुई सेंसेक्स के अंदर और इसी वजह से RELIance में भी गिरावट हुई, वरना RELIance की प्राइस कल डेफिनेटली बढ़ जाती और स्टॉक में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता। लेकिन अभी घबराने की ज़रूरत नहीं है, रिजल्ट अच्छा है और आशा के अनुरूप है। तो क्योंकि लगभग आपको रिजल्ट के बारे में पूरी जानकारी मिल चुकी है, तो हम इसके अंदर जो मुख्य मुद्दे हैं उन्हीं को डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि अब आगे क्या रणनीति बनेगी ये RELIANCE INDUSTRIES के स्टॉक के अंदर। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बनाऊँ पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। कल RELIANCE INDUSTRIES के स्टॉक में भी गिरावट हुई और उसके पीछे वजह बनी बाजार में बड़ी गिरावट। करीब साढ़े सात सौ पॉइंट की गिरावट थी सेंसेक्स के अंदर, बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट थी और इसका मुख्य कारण था प्रॉफिट बुकिंग। सेंसेक्स ने फिफ्टी थाउजेंड को टच कर लिया था और वहाँ से फिर इसमें प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो गई। तो कल RELIANCE INDUSTRIES का स्टॉक 2111 पर ओपन हुआ और ये हाई में चला गया 2115 के, लेकिन उसके बाद में शुरू हो गई गिरावट क्योंकि बाजार में भी बड़ी गिरावट थी, तो ये लो में चला गया 2035 के और एंड में जो क्लोजिंग दी है वो है 2047.95 पर, करीब 2.45% डाउन पर क्लोजिंग आई है। पर आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, रिजल्ट बेहतरीन है और परफॉर्मेंस अच्छी दिखाई है रिजल्ट की। तो उसके जो मेन मुख्य मुद्दे हैं वो हम एक बार चेक करेंगे। इसके लिए इसके एक बार क्वार्टर थ्री के रिजल्ट पे एक बार नज़र मार लेते हैं। क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री को हम कंपैरिजन करेंगे, पूरे साल के हिसाब से नहीं देखेंगे। फिलहाल क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री में क्या परफॉर्मेंस बढ़ी है उसको हम देखते हैं। तो अभी क्वार्टर थ्री का जो रिवेन्यू है वो निकल के आया है one lakh thirty seven thousand eight hundred twenty nine crore का और क्वार्टर टू में था one lakh twenty eight thousand three hundred eighty five crore का, यानी सेवन पॉइंट फोर परसेंट की बढ़त हुई है रिवेन्यू के अंदर पिछले क्वार्टर से। अगर इसका E B I T D A amount देखें तो twenty six thousand ninety four crore का हो रहा है, जो क्वार्टर टू में था twenty three thousand two hundred ninety nine, यानी उसमें भी ट्वेल्व परसेंट की बढ़त हुई है। और फाइनेंस कॉस्ट अगर देखें तो four thousand three hundred twenty six crore की बन रही है, जो क्वार्टर टू में सिक्स थाउजेंड एटी फोर करोड़ की थी, यानी उसमें minus twenty eight point nine percent है, यानी फाइनेंस कॉस्ट के अंदर कमी की है RELIANCE INDUSTRIES ने।
और डेप्रिसिएशन देखें तो six thousand six hundred sixty five crore का है और पिछले क्वार्टर टू में था six thousand six hundred twenty six का, यानी उसमें 0.6 परसेंट की बढ़त हुई है डेप्रिसिएशन में। और जो टैक्स है वो है 83 करोड़ का, जबकि पिछले क्वार्टर टू में था माइनस थर्टीन करोड़, क्योंकि पिछली बार लगभग कारोबार ठप था, उस वजह से माइनस में था टैक्स। और नेट प्रॉफिट प्री टैक्स अभी बन रहा है इसका टोटल 15,015 करोड़ का, और क्वार्टर टू में था वो 10,602 करोड़ का, यानी 41.6 परसेंट की बढ़त हुई है। और नेट प्रॉफिट है कंपनी का 14,894 करोड़ और पिछले क्वार्टर टू में था 10,602 करोड़, यानी 40.5 परसेंट की बढ़त हुई है। बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिखाई है इस बार और नेट प्रॉफिट में 40 प्रतिशत की बढ़त की है। अब हम इसके E B I T D A quarter three के रिजल्ट को भी गौर कर लेते हैं, किस सेक्टर ने कितनी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है उसको भी हम जान लेते हैं। तो इसके ओ टू सी में nine thousand seven hundred fifty six crore रहा है, जो पिछले क्वार्टर टू में था eight thousand eight hundred forty one, यानी टेन परसेंट की बढ़त है। और उसके कंज्यूमर सेक्टर में twelve thousand forty four crore का रेवेन्यू बना है, जो ten thousand three hundred seventy four crore का, यानी सिक्सटी परसेंट की बढ़त हुई है कंज्यूमर सेक्टर में भी। और इनके रिटेल सेक्टर में three thousand one hundred two crore रहा है, जो क्वार्टर टू में था टू थाउजेंड ट्वेंटी नाइन करोड़ का, यानी फिफ्टी टू परसेंट की बढ़त हुई है। और डिजिटल सर्विस से मिला इनको eight thousand nine hundred forty two crore और क्वार्टर टू में था eight thousand three hundred forty five crore, यानी सेवन पॉइंट टू परसेंट की बढ़त डिजिटल सर्विस सेक्टर में भी हुई है। और ऑयल एंड गैस में इनको फोर करोड़ का रेवेन्यू मिला है, जबकि क्वार्टर टू के दरमियान था माइनस वन नाइन्टी फोर करोड़, क्योंकि उस समय पूरा ऑयल और गैस सेक्टर का कारोबार बंद था, इस वजह से उनको उसमें लॉस हुआ था। अदर्स इनका जो रिवेन्यू जनरेट हुआ वो है one thousand seven hundred ninety seven crore का, जो पिछले क्वार्टर टू में था one thousand six hundred five crore का, यानी वहाँ पर भी ट्वेल्व परसेंट की बढ़त हुई है। और segment E B I T D A का जो टोटल जो बन रहा है वो है twenty three thousand six hundred one crore, जबकि क्वार्टर टू में था twenty thousand six hundred twenty six crore का, यानी फोर्टीन परसेंट की बढ़त आई है segment E B I T D A में भी। और total E B I T D A जो है इनका twenty six thousand ninety four crore का बन रहा है, जबकि क्वार्टर टू में था twenty three thousand two hundred ninety nine crore, यानी बारह प्रतिशत की बढ़त। ओवरऑल कंपनी का ट्वेल्व परसेंट का प्रॉफिट बढ़ा है क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री के दरमियान, और रिजल्ट अच्छा है और अप्रिशिएट करने जैसा है। और क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री में बहुत ही अच्छा अचीवमेंट किया है RELIANCE INDUSTRIES ने। और सबसे जो बड़ी बात इसमें से निकल के आई वो ये है कि जियो ने अपनी परफॉर्मेंस सुधारी है, क्योंकि जो सबसे बड़ा डर था इनका रिलायंस जियो प्लेटफॉर्म का था, जो बात चल रही निकल के आ रही थी कि रिलायंस जियो में बहुत ज़्यादा लॉस होने वाला है, उसके कस्टमर बेस बहुत कम हो गए, लेकिन ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर भी 7.2 परसेंट की बढ़त है और ये इनके लिए एक अच्छी बात है। साथ में इनके रिटेल सेक्टर में भी 52 परसेंट की बढ़त हुई है, लेकिन उसके पीछे जो मेन मुख्य वजह है उनके खर्च में कटौती है। खर्च में कटौती की वजह से ही इनको इतना बड़ा प्रॉफिट मिला है, क्योंकि बहुत सारे इनको स्टोर अभी भी बंद है और इसकी वजह से इनका जो ऑपरेशनल खर्च है वो कम है और इसीलिए इनको बावन प्रतिशत की बढ़त रिटेल सेक्टर में देखने को मिल रही है। कंज्यूमर जो सेक्शन है उसमें भी उन्होंने अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई है और ऑयल गैस में तो अभी प्रोडक्शन शुरू हुआ है तो अभी फोर करोड़ की जो है यहाँ पे रिवेन्यू दिखाई जा रही है, लेकिन पिछली बार इनको लॉस था। तो इस तरह से ओवरऑल रिजल्ट अच्छा है। सारे के सारे इनके जितने भी बिजनेस है वो सारे बिजनेस में इनको प्रॉफिट दिख रहा है। अभी फ़िलहाल अगर पिछले साल से कंपैरिजन करेंगे तो अच्छी बात नहीं होगी, क्योंकि पिछले नौ महीने से कोविड नाइन्टीन था और उसकी वजह से बाज़ार में सारे सब जगह पे इफेक्ट था, तो डेफिनेटली reliance industry पे भी इफेक्ट पड़ा है। लेकिन क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री के दरमियान बहुत ज़्यादा अचीवमेंट किया है, इसलिए आने वाले समय में हम विश्वास कर सकते हैं कि reliance industries अच्छा करेगी। और जो लोग बोलते थे कि reliance industries के अंदर बहुत ज़्यादा भारी तरह से गिरावट की संभावना बन रही है, क्योंकि जो reliance industries है अब वो रिजल्ट में वो चीज़ नहीं दिखा पाएगी, तो उनके मुंह पे ये तमाचा है ये रिजल्ट, क्योंकि क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री में उन्होंने परफॉर्मेंस को सुधारा है और अपने सबसे बड़ी बात उन्होंने अपने डेप्थ को भी कम किया है और अपने रिवेन्यू को भी जनरेट किया है। तो इससे एक बात साफ जाहिर हो रही है कि reliance industry बिल्कुल पटरी पे है और उनका कारोबार लगातार बढ़ रहा है। और सबसे बड़ी बात, उनका जो अभी रिटेल बिजनेस है वो 50 परसेंट पे आ चुका है, उनका मेन बिजनेस से 50 परसेंट की तरफ बढ़ चुका है रिटेल का बिजनेस, यानी कंज्यूमर और रिटेल बिजनेस उनका बढ़ रहा है। तो इस तरह से reliance ने अपनी लाइन को चुन लिया है और आने वाले समय में reliance industries में बहुत ही शानदार प्रॉफिट होगा। तो आपको इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपने अभी तक भी reliance industry में investment नहीं किया तो इस लेवल पे भी आप कर सकते हैं। आने वाले समय में ये आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देगा। प्लस इसमें गिरावट की बहुत कम संभावना है और कल जो गिरावट हुई वो बाजार की वजह से हुई है, बहुत बड़ी गिरावट बाजार में थी, सेंसेक्स में साढ़े सात सौ पॉइंट की गिरावट थी, इसी वजह से reliance industries में भी गिरावट हुई है। तो इससे इसको देखकर आपको घबराना नहीं है। ये बहुत जल्द ये जो हमारा शॉर्ट टर्म टारगेट दिया वो बाईस सौ का वो टच करेगा और लॉन्ग टर्म टारगेट अट्ठाईस सौ का भी आएगा। तो आपको कोई डरने की जरूरत नहीं है। और रिजल्ट ने भी हमें आशावान बनाया है। इससे एक रिजल्ट से मोटा मोटी हमको बात समझ में आ चुकी है कि reliance की गाड़ी पटरी पे है, आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी investment करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.